सहारनपुर के अंदर जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाव के बाद अब ब्लॉक प्रमुख चुनाव की बारी है। तारीखों का ऐलान भी हो चुका है और समस्त जितनी सत्ताधारी पार्टी है या फिर विपक्ष पार्टी है, सब लोग पूरे दमखम के साथ चुनावी मैदान में हैं। आज पहुंचा हूं गंगो और बात करूंगा गंगो की राजनीति की। बात होगी गंगो के ब्लॉक प्रमुख चुनाव की। हमारे साथ इस समय समाजवादी पार्टी के गंगो के विधानसभा प्रभारी चौधरी इंद्रसेन जी मौजूद हैं, उनसे जानेंगे ब्लॉक प्रमुख की क्या तैयारियां चल रही हैं। चौधरी साहब, पहले तो बहुत स्वागत BGT News में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
चौधरी साहब, कितने आश्वस्त हैं अपनी जीत को लेकर, क्योंकि लगातार विपक्ष कह रहा है कि 80 सदस्यों का समर्थन जुटा लिया, चौधरी परिवार का रुतबा कायम रहेगा इस बार?
देखिए, जहाँ तक रुतबे की बात है, रुतबा नहीं, ये तो जनता का प्यार है हमारे साथ। सन बावन से जब से देश आज़ाद हुआ और जनरल इलेक्शन पहली दफ़ा हुए, तो तब से हमारे बाबा जी, पिताजी यहाँ पर लोगों के प्यार, सहयोग, आशीर्वाद की बदौलत लोगों के दिलों को जीत कर राजनीति करते आ रहे हैं, आज तक भी इसलिए मजबूती में है। रुतबा जनता का है। और रही गंगो ब्लॉक प्रमुखी की बात है, हमारे जो हमारे साथी हैं सभी और हमारे चाहने वाले हैं और जितने तमाम विकास कार्य पिताजी हर के द्वारा हुए, समाजवादी पार्टी में माननीय अखिलेश यादव जी के द्वारा जिस तरीके से बिना किसी भेदभाव के पाँच साल उन्होंने शासन किया, वो आज जनता याद कर रही है।
तो चौधरी साहब ये बताइए, कहीं ना कहीं सत्ता है, पिछली बार आप प्रमुख बनाने में कामयाब रहे थे और पिछले अगर कहीं चुनाव प्रमुख के देखें तो कहीं ना कहीं आपका प्रमुख बनता आ रहा है। इस बार सत्ता का परिवर्तन हो गया, कुछ आशंकाएं, कुछ मन में डर, किसी प्रकार का दबाव की जैसे आप लोग आरोप लगा रहे हैं सरकारी मशीनरी का, क्या यहाँ पर भी कुछ ऐसा हो रहा है?
देखिए, आप लोग प्रजातंत्र के चौथे स्तंभ के रूप में जाने जाते हैं, जो मीडिया है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है चाहे प्रिंट मीडिया है, आपके सामने सब जग जाहिर है कि किस तरीके से नंगा नाच यहाँ पर सत्ता का दुरुपयोग किया जा रहा है। आपने पीछे अभी देखा है जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाव में भी, स्वाभाविक सी बात है, उनको देखते हुए जनता के मन में आशंका तो होगी और सभी लोग सतर्क हैं। गुंडई है खुली, सत्ता का दुरुपयोग है, डीएम, एसएसपी, पुलिस प्रशासन जितना भी है, सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग किया जा रहा है, तो ये तो पहली बार देख रहे हैं हम।
ये बताइए, जो आज आपके सामने हैं बीजेपी के उम्मीदवार, कहीं आपकी पृष्ठभूमि से निकल कर गए हैं, क्या उनको एक चुनौती के तौर पर देख रहे हैं? एक तो आपके पूरे बैकग्राउंड से वाकिफ़ हैं, दूसरा सत्ताधारी पार्टी के हैं, क्या वो चुनौती है आपके लिए?
देखिए, बीजेपी का कैंडिडेट कौन है कौन नहीं है ये मायने नहीं रखता।
हमारी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी से, जो विचारधारा हमारी है और जो भारतीय जनता पार्टी की है, विचारधारा का अंतर है इसमें। ये साफ और स्वच्छ प्रशासन की बात करती थी, शासन की बात करती थी भारतीय जनता पार्टी। आप देख लीजिए कहाँ पे है। जिस तरीके से खुलेआम गुंडई के बल पर जिला पंचायत अध्यक्षों का चुनाव इन्होंने पूरे प्रदेश के अंदर जीता। पहले भी हुए लेकिन इस तरीके से नहीं हुए कि खुद पुलिस प्रशासन पार्टी बन के खड़ा हो रहा है। ब्लॉक प्रमुख के चुनाव में देखेंगे कि क्या होगा क्या नहीं होगा मुकाबला।
तो कोई चुनौती नहीं है बीजेपी के उम्मीदवार।
अगर देखा जाए जनता के द्वारा निर्वाचित जनप्रतिनिधियों के, तो बीजेपी तो कहीं भी नहीं है।
चलिए ये बताइए, विपक्ष का जो आरोप है, खासकर बीजेपी के जो प्रत्याशी हैं, हमने उनका इंटरव्यू किया था, उन्होंने कहा था कि आप हर चुनाव में ऐसे लोगों को ढूंढते हैं जो आर्थिक तौर पर मजबूत हो। क्या ये एक मजबूरी है इन चुनाव की, क्या आर्थिक तौर पर प्रत्याशी मजबूत होना चाहिए? किसी निष्ठावान कार्यकर्ता को लड़ा दीजिए।
जिसने भी ये जवाब दिया, जिसकी बात आप कर रहे हैं, कौन है कौन नहीं वो तो मैं नहीं मानता, लेकिन उसे ये देखना चाहिए कि वो क्या खुद इस परिस्थिति से गुजरा। ढूंढने की जहाँ तक बात है, पहचान की जहाँ तक बात है, क्या पहचान थी? अगर पृष्ठभूमि की बात हो तो खुद आदमी को झांकना चाहिए, पहले अपने गिरबान के अंदर झांके तब आगे हैं कुछ बात कहे। और हमारी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी से, व्यक्ति विशेष से कोई लड़ाई नहीं है, हमारे लिए कोई वो मायने नहीं रखता।
ये बताइए, मुकाबला बीजेपी से मान रहे हैं कि कांग्रेस भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका में है प्रमुख के चुनाव में?
प्रमुख के चुनाव में तो यहाँ पे जो कांग्रेस से चुनाव लड़े, खुल्लम खुल्ला बीजेपी का समर्थन कर रहे हैं वो लोग।
मतलब कांग्रेस बीजेपी के साथ हाथ मिला रही है, भले ही इमरान मसूद जिले में कहते रहे कि हम तो बीजेपी के खिलाफ राजनीति कर रहे हैं, गंगो में एक हो गए हैं कांग्रेस बीजेपी।
मैं ये कह रहा हूँ, गंगोह विधानसभा से जो कांग्रेस के उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़े थे विधानसभा का, वो खुल्लम खुल्ला जो है बीजेपी के साथ अपना समर्थन दिए हुए हैं।
चलिए
लेकिन लेकिन जनता सब जान चुकी है, <clears throat> जनता अंधेरे में नहीं है, और मेरे ख्याल से उन्हें बीजेपी ज्वाइन कर लेनी चाहिए।
चलिए आगे के चुनाव की बात करते हैं। 2022 का चुनाव लड़ने जा रहे हैं आप, पूरे दावेदारी ऊपर तक पेश कर दी है, चुनाव लड़ेंगे पूरा दमखम से?
पार्टी हाईकमान का आदेश और जनता का प्यार, आशीर्वाद, सहयोग हमें जिस तरीके से मिलता आ रहा है, हमें जनता कहेगी, सभी साथी कहेंगे, हम चुनाव के लिए पूरी तरह तैयार हैं, हर वक्त चुनाव के लिए तैयार हैं, क्योंकि हम तो जनता के बीच में रहते हैं। जनता के दिलों में जगह बनाना सबसे बड़ी बात है, असली पद तो वो है।
चौधरी साहब, बहुत सवाल पीछे उठे जब उपचुनाव हुआ था, मोदी जी की रैली हुई थी नानौता में, उस दौरान ये बातें हुई कि आप पक्षधर हैं बीजेपी में जाने के, लेकिन बड़े भाई साहब नहीं मान रहे थे। क्या वाकई में अब जनता जानना चाहती है कि आप पक्षधर थे, क्योंकि बड़ी मीटिंग भी बुलाई गई थी यहाँ पर, आप पक्षधर थे बीजेपी में जाने के?
वैसे मीडिया वाले होशियार बहुत हैं। <laughs> बात प्रमुखी की चल रही और ले गए हमें पीछे, लेकिन चलिए,
नहीं, वो जनता जानना चाहती है क्योंकि किसी ने अब तक ये बात आपसे पूछी नहीं है, आपने सिर्फ यहाँ बैठक की थी, उसमें अपनी बातें रख दी थी, तो कुछ सवाल जवाब लोगों ने कहा आप पूछिएगा ज़रूर चौधरी साहब से कभी मिले तो।
आप एक सम्मानित पत्रकार हैं, जनता को सब पता है, जानना तो आप चाह रहे हैं। खोजी पत्रकारिता आपकी जो पहचान है, मैं उससे प्रभावित हूँ और उसके लिए मैं आपको बधाई भी देता हूँ। लेकिन जहाँ तक वो पीछे का सवाल है, मैं गया तो नहीं हूँ। अगर मैं पक्षधर होता तो 2014 में भी ऑफ़र आया था, 2017 में भी ऑफ़र आया था मेरे पास, और जी 2000 इसमें 19 में जो उपचुनाव हुआ उसमें भी था। लेकिन हमारी विचारधारा उनसे बिल्कुल अलग है। भारतीय जनता पार्टी की जो विचारधारा है वो विनाश की ओर ले जाती है, हमारी विचारधारा समाजवादी विचारधारा वो विकास की ओर ले जाती है।
अब आपका यही एक जो आपने अभी कहा, तो आपकी ही पार्टी के कुछ लोग हैं जो वहाँ जाकर अखिलेश जी के यहाँ कह रहे हैं कि देखिए चौधरी साहब तो यानी कि आपका नाम लेकर वो तो बीजेपी के संपर्क में थे, तो ये कहा जा रहा है कि चौधरी रुद्रसेन जी को इस बार टिकट दीजिए। कहीं ना कहीं आप मानते हैं कि ऐसा हो सकता है भविष्य में ऊपर से?
माननीय अखिलेश यादव जी ने क्या जवाब दिया जो लोग जा रहे थे, मुझे तो पता नहीं कि वो क्या कह रहे थे क्या नहीं कह रहे थे, उसका जवाब माननीय अखिलेश यादव जी ने दे दिया होगा।
चलिए एक अंतिम सवाल, कहीं ना कहीं आप आज विधायक होते, अगर उपचुनाव में चले गए होते बीजेपी के अंदर, लोगों का ऐसा मानना है, तो क्या आप इस बात से इत्तेफाक रखते हैं कि हाँ, या फिर पहले होता या आगे बनेंगे, ये तो एक भविष्य में है, क्या मानते हैं कि विधायक होते आज बीजेपी में चले गए होते?
विधायक बनना महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण है उसूल और सिद्धांतों की राजनीति करना। ये तो जो एक चुनाव में खड़े होंगे, एक जीतेगा बाकी हारेगा, किसी कोई कंफर्म नहीं है हाँ भाई हंड्रेड परसेंट वहाँ जाके जीत जाएगा। अगर इस तरीके से कंफर्म हो तो फिर तो कोई चुनाव ही ना लड़े।
गंगोह के विधायक कीरत सिंह ने तो पूरा तैयारी शुरू कर दी है, गांव-गांव जा रहे हैं, आप लोग कब तैयारी शुरू कर रहे हैं या पाँच साल तैयारी करते हैं?
हमारे तो बारह महीने तीन सौ पैंसठ दिन जनता के बीच में रहें और तैयारी रहें।
चलिए, बहुत धन्यवाद चौधरी साहब हमसे बात करने के लिए। तो चौधरी इंद्रसेन जी का मानना है कि वो तैयार हैं चुनाव के लिए और पार्टी जो फैसला करेगी उसके लिए वो तैयार हैं। इस खबर को अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो जरूर कीजिए और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को यूट्यूब पर जाकर अभी सब्सक्राइब कीजिए।